तो ये exercise 2.1 का फर्स्ट क्वेश्चन है, identify which of the following are rational and irrational numbers. तो यहाँ पे हमें गिवन नंबर्स में से रेशनल और इरेशनल नंबर्स को आइडेंटिफाई करना है। तो व्हाट आर रेशनल नंबर्स? तो क्वेश्चन को आंसर करने से पहले हम ज़रा समझ लेते हैं कि रेशनल नंबर्स और इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं। रेशनल नंबर्स जो हैं ऐसे नंबर्स हैं जिनको हम पी ओवर क्यू यानी फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ पे पी और क्यू क्या होंगे? इंटीजर्स होंगे, और क्यू जो है यहाँ पे ज़ीरो नहीं होगा, नॉन ज़ीरो इंटीजर होगा। तो ऐसे नंबर्स को हम कहते हैं रेशनल नंबर्स। यानी रेशनल नंबर्स कॉमन फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल four by nine, one by three, six by eleven, तो ये सारे के सारे क्या हैं? रेशनल नंबर्स हैं। सो दिस मीन्स कि रेशनल नंबर्स जो हैं वो क्या होती हैं? कॉमन फ्रैक्शंस होती हैं। यानी ऐसी फ्रैक्शंस जिनको हम न्यूमरेटर डिनोमिनेटर फॉर्म में जो फ्रैक्शंस लिखी होती हैं कॉमन फ्रैक्शंस, तो वो सारे के सारे क्या होंगे? रेशनल नंबर्स होंगे। इसके अलावा हमारे पास बहुत औक़ात फ्रैक्शंस जो हैं वो डेसिमल फ्रैक्शंस होती हैं, डेसिमल के फॉर्म में दी होती हैं। तो उनसे हमने कैसे आइडेंटिफाई करना है कि वो रेशनल हैं? तो जब डेसिमल फ्रैक्शंस पॉइंट के बाद कहीं जाके एंड हो जाती हैं, टर्मिनेट हो जाती हैं, तो ऐसी डेसिमल फ्रैक्शंस भी क्या होंगी? रेशनल नंबर्स होंगे। फॉर एग्जांपल 5.95, तो ये डेसिमल फ्रैक्शन भी क्या होगा? एक रेशनल नंबर होगा। 4.3259, तो ये भी रेशनल नंबर होगा, क्योंकि पॉइंट के बाद ये कहीं ना कहीं जाके एंड हो जाते हैं, टर्मिनेट हो जाते हैं। ओके, तो टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शंस जो हैं ये भी क्या होंगी? रेशनल नंबर्स होंगे। टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शंस यानी ऐसी फ्रैक्शंस हैं डेसिमल जो पॉइंट के बाद एंड हो जाती हैं। अच्छा, इसके अलावा बाज़ का तुम्हारे पास ऐसी डेसिमल फ्रैक्शंस हैं जो कि पॉइंट के बाद एंड तो नहीं होती, टर्मिनेट तो नहीं होती, लेकिन उनमें डिजिट्स रिपीट हो रहे होते हैं ख़ास पीरियड से। फॉर एग्जांपल 1.333, अगर ये डिजिट इसी तरह रिपीट हो रहा हो तो ये एक रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शन होगी, इसको हम रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन भी कहते हैं। इसी तरह 0.5555, इस तरह अगर 5 रिपीट हो रहा है तो ये भी एक रिपीटिंग या रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन होगी। तो रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शंस जो होती हैं ये भी क्या होती हैं? रेशनल नंबर्स होते हैं। तो रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शंस, तो common fractions, terminating decimal fractions और रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शंस, ये सारे के सारे क्या होते हैं, रेशनल नंबर्स होते हैं। तो अब हम बात करते हैं इरेशनल नंबर्स की। इरेशनल नंबर्स, इरेशनल नंबर्स जो हैं वो ऐसे नंबर्स हैं जिनको हम फ्रैक्शनल फॉर्म में नहीं लिख सकते। ओके, या अगर ये डेसिमल फ्रैक्शन में लिखे जाएं तो ये ऐसी डेसिमल फ्रैक्शन होंगी जो पॉइंट के बाद ना तो कहीं एंड होंगी, यानी ना ही ये टर्मिनेट होंगी और ना ही इनमें डिजिट्स रिपीट होंगे। मतलब फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे मैं कोई नंबर लिखूँ पाई, तो पाई एक ऐसा नंबर है जिसको अगर हम डेसिमल फॉर्म में लिखें तो 3.142 एंड सो ऑन, ये इस तरह चलता है। तो इसमें डिजिट्स ना तो रिपीट होते हैं और ना ही ये डेसिमल फ्रैक्शन एंड होती है, टर्मिनेट होती है। तो ये एक non terminating non recurring decimal fraction है। तो ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, irrational numbers. Okay, so non terminating and non recurring decimal fractions. तो ऐसी डेसिमल फ्रैक्शंस क्या होती हैं, इरेशनल नंबर्स होती हैं। इसके अलावा अगर कोई भी प्राइम नंबर लें और प्राइम नंबर का हम स्क्वायर रूट लें तो ऐसे नंबर्स भी क्या होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल कोई भी मैं प्राइम नंबर्स लूँ तो ये प्राइम नंबर्स हैं लाइक 2, तो इसका मैं स्क्वायर रूट लूँ तो ये भी क्या होगा, एक इरेशनल नंबर होगा। इस तरह स्क्वायर रूट ऑफ 3, ये एक प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट है, ये भी इरेशनल नंबर होगा। स्क्वायर रूट ऑफ 5, इस तरह square root of 11, square root of 17, तो ये सारे के सारे क्या होंगे, इरेशनल नंबर्स होंगे। यानी जब भी square root of a prime number आएगा तो वो एक इरेशनल नंबर होगा। तो square root of a prime number is an irrational number. Okay, तो इस तरह अगर हम वापस क्वेश्चन पे आ जाएं तो अपने क्वेश्चन में हम देखें तो क्वेश्चन 1 में जो फर्स्ट पार्ट है स्क्वायर रूट ऑफ 3, तो ये कौन सा नंबर होगा, तो ये जो है हमारा इरेशनल नंबर होगा। तो this is an irrational number. और वन बाई सिक्स क्या होगा, ये रेशनल नंबर होगा। इस तरह भी हमने देखा था पाई, पाई क्या होगा, इरेशनल नंबर। और फिफ्टीन बाई टू फ्रैक्शन है, कॉमन फ्रैक्शन, तो क्या होगा, ये रेशनल होगा। इस तरह सेवन पॉइंट टू फाइव ये भी रेशनल होगा। और स्क्वायर रूट ऑफ 29, क्योंकि इस प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट है तो ये क्या होगा, इरेशनल होगा।
तो इस तरह हमारा क्वेश्चन वन जो है exercise 2.1 का। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है exercise 2.1 का। Convert the following fractions into decimal fractions. तो यहाँ पे हमें कॉमन फ्रैक्शंस दी गई हैं और उनको हमने डेसिमल फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करना है। तो फर्स्ट कॉमन फ्रैक्शन जो है वो हमारी वो है सेवनटीन ओवर ट्वेंटी फाइव। तो इस कॉमन फ्रैक्शन को हमने डेसिमल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो कॉमन फ्रैक्शन से डेसिमल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम लॉन्ग डिवीजन यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ पे सेवनटीन को डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव पे। अब क्योंकि सेवनटीन छोटा नंबर है तो हम यहाँ पे डेसिमल पॉइंट लगाएंगे और यहाँ पे हम ज़ीरो लगा सकते हैं। तो अब वन सेवेंटी में देखेंगे ट्वेंटी फाइव मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, तो सिक्स टाइम्स मैक्सिमम आ सकता है वन सेवेंटी में ट्वेंटी फाइव। तो six times twenty five is one fifty. Subtract करेंगे तो वन सेवेंटी माइनस वन फिफ्टी तो ये आ जाएगा ट्वेंटी। फिर यहाँ पे हम ज़ीरो लगा देंगे और two hundred divide by twenty five, तो टू हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव मैक्सिमम कितनी दफ़ा आ सकता है, तो हम एट टाइम्स ट्वेंटी फाइव करें तो पूरा पूरा टू हंड्रेड आ जाता है। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारी डिवीजन स्टॉप हो जाएगी। तो सेवनटीन बाई ट्वेंटी फाइव की जो डेसिमल फॉर्म होगी वो होगी ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट। ओके, फिर नेक्स्ट जो कॉमन फ्रैक्शन है हमारे पास वो है नाइनटीन बाय फोर। तो नाइनटीन बाय फोर को अब हम डेसिमल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो नाइनटीन डिवाइड बाय फोर, तो सेम उसी तरह से यहाँ पे भी हम डिवाइड करेंगे नाइनटीन को फोर पे। तो नाइनटीन डिवाइड बाय फोर, तो नाइनटीन में फोर मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, तो फोर टाइम्स। तो फोर फोर्स आर सिक्सटीन, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नाइनटीन माइनस सिक्सटीन, तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा। हम यहाँ पे पॉइंट लगा सकते हैं, यहाँ पे ज़ीरो लगाएंगे तो सेवन फोर्स आर ट्वेंटी एट, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थर्टी माइनस ट्वेंटी एट तो टू आ जाएगा। अब पॉइंट हमने ऑलरेडी लगाया हुआ है और यहाँ पे हम ज़ीरो लगा सकते हैं। ट्वेंटी डिवाइड बाय फोर ये हो जाएगा फाइव, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा। इस तरह नाइनटीन बाई फोर की जो डेसिमल फ्रैक्शन फॉर्म होगी वो होगी फोर पॉइंट सेवन फाइव। फिर नेक्स्ट जो कॉमन फ्रैक्शन है दिस इज नंबर थ्री।
57 डिवाइड बाई 8। तो 57 बाई 8 को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए सो 57 डिवाइड बाई 8, तो 57 में 8 मैक्सिमम 7 टाइम्स आ सकता है, 7 एट आर 56, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 1 बच जाएगा। यहाँ हम पॉइंट लगा सकते हैं, यहाँ 0 लगाएंगे तो 10 में 8 1 टाइम्स आएगा, 1 टाइम्स 8 इज़ 8, सब्ट्रैक्ट करेंगे 2 आ जाएगा, फिर 0 लगाएंगे 20, सो 2 एट आर 16, सब्ट्रैक्ट करेंगे 4 आ जाएगा, फिर 0 लगाएंगे तो 40 आ जाएगा, तो 5 एट आर 40, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिमाइंडर 0 आ जाएगा। तो 57 बाई 8 की जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन होगी वो होगी 7.125। तो ये था 57 बाई 8। तो अब हम कन्वर्ट करेंगे 205 बाई 18 को डेसिमल फ्रैक्शन में। तो अब हमारी जो, अ, कॉमन फ्रैक्शन है वो है नंबर 4, 205 ओवर 18। तो यहाँ पे हम 205 को 18 पे डिवाइड करेंगे, तो 205 डिवाइडेड बाय 18, तो 20 को पहले हम ले लेंगे, तो 20 में 18 वन टाइम्स आएगा, 1 टाइम्स 18 इज़ 18, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 2 बच जाएगा, फिर 5 को हम ऊपर से यहाँ नीचे ले आएंगे 25, और 25 में 18 अगेन 1 टाइम्स आएगा, 1 टाइम्स 18 इज़ 18, सब्ट्रैक्ट करेंगे 7 आ जाएगा, फिर यहाँ पे हम पॉइंट लगा देंगे, यहाँ पे 0 70, तो 70 में 18 कितनी टाइम्स आ सकता है, 3 टाइम्स, तो 3 टाइम्स 18 इज 54, सब्ट्रैक्ट करेंगे 16 आ जाएगा, और यहाँ पे हम 0 लगाएंगे तो 160, तो 160 में 18 मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, 8 टाइम्स, तो 8 टाइम्स 18 करेंगे तो 144 आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये 16 आ जाएगा, फिर 0, फिर अगेन 8 टाइम्स आएगा, तो ये प्रोसेस इस तरह चलता जाएगा, आगे 8 8 8 8 ही आते जाएंगे। जो डेसिमल फॉर्म होगी वो होगी eleven point three eight eight eight, तो एट एट चलता जाएगा तो हम इसके ऊपर हम बार लिख देते हैं, ये एक रिकरिंग या रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शन हो जाएगी। फिर नेक्स्ट हमारे पास फ्रैक्शन है नंबर फाइव, फाइव बाई एट। तो फाइव बाई एट को अब हम कन्वर्ट करेंगे डेसिमल फॉर्म में। तो five divide by eight, so five divide by eight, तो यहाँ पे हम पॉइंट लगा देंगे, ज़ीरो, फिफ्टी आ जाएगा। फिफ्टी में एट मैक्सिमम सिक्स टाइम्स आ सकता है, सिक्स एट ज़ार फोर्टी एट, सब्ट्रैक्ट करेंगे टू बच जाएगा, यहाँ पे हम ज़ीरो लगा देंगे, सो टू एट ज़ार सिक्सटीन, सब्ट्रैक्ट करेंगे फोर आ जाएगा, फिर ज़ीरो लगा देंगे फोर्टी, तो फाइव एट ज़ार फोर्टी, तो इसकी जो डेसिमल फॉर्म होगी फाइव बाई एट की वो होगी zero point six two five. Okay, तो फिर जो लास्ट हमारे पास कॉमन फ्रैक्शन है वो है twenty five by thirty eight. तो अब हम twenty five by thirty eight को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, twenty five divide by thirty eight. तो ट्वेंटी फाइव को थर्टी एट पे डिवाइड करें, तो यहाँ पॉइंट लगाएंगे, ज़ीरो लगा देंगे, टू फिफ्टी, तो टू फिफ्टी में थर्टी एट मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, सिक्स टाइम्स, तो six times thirty eight two twenty eight आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे ट्वेंटी टू आ गया, यहाँ ज़ीरो लगाएंगे टू ट्वेंटी, और फिर टू ट्वेंटी में थर्टी एट मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, फाइव टाइम्स, तो वन नाइन्टी आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे थर्टी आ जाएगा, फिर ज़ीरो लगाएंगे थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड में थर्टी एट मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, सेवन टाइम्स, तो seven times thirty eight two sixty six, subtract करेंगे थर्टी फोर आ गया, ज़ीरो लगाएंगे थ्री फोर्टी, तो थ्री फोर्टी में थर्टी एट मैक्सिमम कितने टाइम्स आ सकता है, eight times, eight times thirty eight करेंगे थ्री ज़ीरो फोर, सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ पे थर्टी सिक्स, तो ज़ीरो लगाएंगे थ्री सिक्सटी, तो यहाँ पे ये नाइन टाइम्स आएगा, और nine times thirty eight three forty two subtract करेंगे एटीन आ जाएगा एंड सो ऑन। तो ये प्रोसीजर चलता जाएगा इस तरह और यहाँ पे भी आगे चलता जाएगा। तो twenty five by thirty eight की जो डेसिमल फॉर्म होगी वो होगी zero point six five seven eight nine and so on. Okay, तो इस तरह हम कॉमन फ्रैक्शंस को डेसिमल फ्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, so which is question number three. तो इस क्वेश्चन में हमने ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट्स को आइडेंटिफाई करना है। Which of the following statements are true and which are false. तो फर्स्ट स्टेटमेंट है that two by three is an irrational number. तो जैसे कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि जितनी भी कॉमन फ्रैक्शंस होती हैं, यानी जो भी numbers P over Q form में, यानी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर फॉर्म में कॉमन फ्रैक्शन फॉर्म में लिखे जाते हैं और यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है कि वो नॉन ज़ीरो हो, ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, रेशनल नंबर्स होते हैं। सो टू बाई थ्री भी क्या होगा, एक रेशनल नंबर होगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है two by three is an irrational number, तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स, क्योंकि टू बाई थ्री एक रेशनल नंबर है। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट है pi is an irrational number. ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि पाई एक इरेशनल नंबर है, यानी जब इसको हम डेसिमल फॉर्म में लिखते हैं तो ये एक नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन बनती है। तो ये एक ट्रू स्टेटमेंट है, पाई एक इरेशनल नंबर है। फिर number three, one by nine is a terminating fraction. तो हम देख लेते हैं क्या one by nine terminating fraction है। तो उसके लिए हम वन बाई नाइन को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो वन डिवाइड बाई नाइन, जब हम डिवाइड करते हैं यहाँ पॉइंट लगाते हैं, ज़ीरो लगाते हैं, one times nine is nine, subtract करेंगे वन आ जाएगा, फिर ज़ीरो लगाएंगे, फिर वन टाइम्स नाइन, फिर वन, फिर इस तरह ये प्रोसीजर चलता जाएगा। तो वन यहाँ पे रिपीट होता जाएगा, तो वन बाई नाइन हो जाएगा zero point one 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 and so on. इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन बार। तो it means कि ये एक रिकरिंग या रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शन है। तो वन बाई नाइन जो है वो टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन नहीं है। तो जो थर्ड स्टेटमेंट है कि one by nine is a terminating fraction, so this is a false statement. फिर नेक्स्ट है number four, three by four is a terminating fraction. हम थ्री बाई फोर को देख लेते हैं इसकी decimal form. So three by four को जब हम डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो डिवीजन करके, तो ये बनता है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव।
जो कि एक टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन बनती है। तो थ्री बाई फोर जो है वो एक टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन है। तो ये जो स्टेटमेंट है that three by four is a terminating fraction, so this is a true statement, तो ये ट्रू है। और लास्ट में four by five is a recurring fraction. अब फोर बाई फाइव की डेसिमल फॉर्म देख लेते हैं। देखिए फोर को जब हम फाइव पे डिवाइड करते हैं, यहाँ पे हम पॉइंट लगाते हैं, ज़ीरो लगाते हैं, एट फाइव ज़ार फोर्टी, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये ज़ीरो पॉइंट एट बन जाता है। तो four by five is equal to zero point eight, जो कि एक टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन है, रिकरिंग या रिपीटिंग फ्रैक्शन नहीं है। तो जो फिफ्थ स्टेटमेंट है that four by five is a recurring fraction, तो ये क्या है, एक फॉल्स स्टेटमेंट है, क्योंकि फोर बाई फाइव जो है वो एक टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन है। अब हम जाते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। So this is our question number four, represent the following numbers on the number line. तो गिवन नंबर्स को, फ्रैक्शंस को हमने नंबर लाइन से रिप्रेजेंट करना है। तो जो फर्स्ट हमारे पास नंबर है there is two by three. तो टू बाई थ्री को हम रियल लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे। तो कैसे हम इसको रियल लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे, तो हम एक रियल लाइन जो है यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। Suppose this is real line, okay. और टू बाई थ्री आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टू जो है वो थ्री से छोटा है, यानी ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से छोटा है, यानी न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से छोटा है। तो डेफिनेटली ये जो नंबर है ये वन से छोटा नंबर है, तो ये नंबर ज़ीरो और वन के दरमियान लाई करेगा। सपोज रियल लाइन पे अगर ये हमारा ज़ीरो है, ओके, सपोज, और ये क्या है वन है, और सपोज इस तरह ये टू है, इस तरह ये रियल लाइन में नंबर्स जा रहे हैं, तो ये जो हमारा नंबर है टू बाई थ्री ये ज़ीरो और वन के दरमियान होगा। तो बेसिकली हम क्या करेंगे कि ज़ीरो और वन के दरमियान जो स्पेस है उसको हम थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे और उनमें से टू पार्ट्स को हम ले लेंगे। तो टू बाई थ्री का मतलब है कि टू आउट ऑफ थ्री, तो हम ज़ीरो और वन के दरमियान जो स्पेस है, ये जो स्पेस है इसको हम थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। ओके, अब देखिए इसके थ्री इक्वल पार्ट्स बन गए। ओके, वन टू एंड थ्री, ये थ्री इक्वल पार्ट्स बन गए। तो अब यहाँ से हम ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे तो हमने टू पार्ट्स लेने, तो ज़ीरो के बाद टू पार्ट्स कहाँ पे होंगे जी, this is one and this is two. तो यहाँ जाके हमारा ये नंबर बनता है, तो यहाँ पे जो है वो हमारा नंबर होगा टू बाई थ्री।
ठीक है, तो जो नंबर हमारा आ रहा है वो यहाँ पे आ रहा है, so this is two by three. फिर नेक्स्ट नंबर जो है वो है हमारा माइनस फोर बाई फाइव। अब इस नंबर को हम रियल लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ पे भी ये जो फ्रैक्शन है, यानी ये जो नंबर है फोर बाई फाइव वन से छोटा है, लेकिन ये नेगेटिव नंबर है, तो ये नंबर जो है वो ज़ीरो और माइनस वन के दरमियान लाई करेगा। तो अगेन हम रियल लाइन यहाँ पे बनाते हैं, so this is our real line. तो माइनस फोर बाई फाइव जो है वो ज़ीरो और माइनस वन के दरमियान लाई करेगा। Suppose this is minus one and this is zero and this is one, तो ये जो नंबर है वो यहाँ कहीं लाई करेगा माइनस वन और ज़ीरो के दरमियान। तो हम क्या करेंगे कि ज़ीरो और माइनस वन के दरमियान जो स्पेस है, अगेन इसको हम कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, फाइव पार्ट्स में। Okay, so one two three four, तो फाइव इक्वल पार्ट्स में हमने डिवाइड कर लिया। Okay, so minus four by five. तो अब हम क्या लेंगे, यहाँ पे हम ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे और फोर पार्ट्स यहाँ से ले लेंगे। तो ज़ीरो से स्टार्ट करते हुए फोर पार्ट्स हमारे कहाँ जा पे जाके बनते हैं। So this is first part, this is second, this is third and this is fourth. तो फोर्थ पार्ट यहाँ पे जाके कंप्लीट होते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो है वो हमारा ये जो है वो नंबर बनेगा, तो ये है माइनस फोर बाई फाइव यहाँ पे। So this is minus four by five. फिर नेक्स्ट जो नंबर है नंबर थ्री, तो वो है one three by four. Okay, तो ये एक मिक्स्ड नंबर है, तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं one plus three by four. Okay, तो इसका मतलब ये है कि वन में कुछ ऐड हो रहा है, तो ये नंबर जो है वो वन और टू के दरमियान लाई करेगा। तो अगेन रियल लाइन अगर हम ड्रा करें इस नंबर के लिए, तो this is our real line. Okay, so this is zero, suppose this is one and this is two and so on, इस तरह ये नंबर जा रहे हैं थ्री। तो ये जो नंबर है वन थ्री बाई फोर, ये वन और टू के दरमियान लाई करेगा, यहाँ लाई करेगा। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन के बाद तो हम ये जो स्पेस है वन से टू तक, इसको हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, फोर में। सो वन टू थ्री, तो ये फोर पार्ट्स बन गए। और फिर वन से स्टार्ट करते हुए हम इन फोर पार्ट्स में से कितने पार्ट्स लेंगे, इन फोर पार्ट्स में से हम थ्री पार्ट्स लेंगे। ओके, तो हम वन के बाद, so this is first part, this is second and this is third, तो यहाँ पे जाके थ्री पार्ट्स कंप्लीट होते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो नंबर है ये लाई करेगा one whole three by four.
ओके, तो यहाँ पे ये नंबर आएगा। ओके, फिर हम आते हैं नेक्स्ट नंबर की तरफ जो कि है fourth, minus two whole five by eight. तो फोर्थ जो नंबर है जिसको हमने रियल लाइन पर रिप्रेजेंट करना है, minus two whole five by eight. तो फोर्थ नंबर है minus two whole five by eight. Okay, तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं minus two plus five by eight. Okay, तो ये जो नंबर है ये माइनस टू में हम कुछ कोई चीज़ ऐड कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये माइनस टू और माइनस वन के दरमियान लाई करेगा। तो रियल लाइन पे, ये नंबर लाइन पे हम इसको कैसे ड्रा करेंगे, तो ये नंबर लाइन है, तो अब नंबर लाइन पे this is minus two, this is minus one और यहाँ पे अगर ज़ीरो है तो ये नंबर जो है वो माइनस टू और माइनस वन के दरमियान स्पेस पे लाई करेगा। तो हम इस स्पेस को कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, एट पार्ट्स में से, और उसमें से फाइव पार्ट्स ले लेंगे। तो एट पार्ट्स में डिवाइड करें इस स्पेस को। So one two three four five six and seven, तो एट पार्ट्स यहाँ बन जाते हैं। देखिए, तो माइनस टू से स्टार्ट करते हुए यहाँ one two three four five six seven और ये एट पार्ट्स बन गए। तो हमने यहाँ पे कितने पार्ट्स लेने हैं, फाइव पार्ट्स। तो माइनस टू से स्टार्ट करें और राइट साइड पे फाइव पार्ट्स तक जाना है, वन टू थ्री फोर्थ और फाइव। तो यहाँ पे जाके फाइव पार्ट्स कंप्लीट होते हैं। तो ये नंबर होगा minus two whole five by eight. Okay, फिर नेक्स्ट जो नंबर है हमारे पास वो है फिफ्थ पार्ट में two whole three by four. तो फिफ्थ में हमारे पास जो नंबर है it is two whole three by four. इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं two plus three by four. तो ये वाला नंबर जो है क्योंकि इसमें टू में हम कुछ ऐड कर रहे हैं तो ये टू और थ्री के दरमियान लाई करेगा, टू और थ्री के दरमियान जो स्पेस है उसमें कहीं लाई करेगा। तो ये real line, okay, suppose this is one and this is two and this is three and this is four, इस तरह ये नंबर चल रहे हैं। तो टू और थ्री के दरमियान जो स्पेस है उसमें ये नंबर लाई करेगा। तो अगेन टू और थ्री के दरमियान जो स्पेस है उसको हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और उसमें से हम थ्री पार्ट्स ले लेंगे। तो इस स्पेस को हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो one two and three, four equal parts आ गए और फिर टू से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे ये one two three four parts आ गए। सो टू के बाद हम थ्री पार्ट्स ले लेंगे, वन टू एंड थ्री। तो यहाँ पे जाके ये नंबर बनेगा two whole three by four. Okay, फिर नेक्स्ट लास्ट पार्ट है हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। तो सिक्स्थ में है स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। तो ये एक इरेशनल नंबर है क्योंकि ये square root of prime number है। इस तरह के नंबर्स को हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करने के लिए ट्रायंगल मेथड यूज़ करते हैं और पिथागोरस थ्योरम यूज़ करते हैं। इसके लिए हम जो चीज़ यूज़ करेंगे यहाँ पे वो है, एक तो जो मेथड होगा वो होगा ट्रायंगल मेथड और इसको हम यूज़ करेंगे Pythagoras theorem. Right triangle draw करेंगे और फिर पिथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे। ओके, तो ये अगर हमारे पास ये नंबर लाइन है और देखें स्क्वायर रूट ऑफ फाइव को हम इस तरह लिख सकते हैं कि this is equal to Pythagoras theorem से स्क्वायर रूट ऑफ यानी two square okay plus one square, इस तरह लिख सकते हैं। ये फाइव स्क्वायर रूट बनता है। ओके, तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल ये ज़ीरो है और यहाँ पे हम टू यूनिट्स ले लेते हैं। Suppose this is one and this is two. Okay, तो ये टू तक आ गए हम यहाँ पे। सो ये, ये टू है और फिर यहाँ से हम वन यहाँ वर्टिकल ले लेते हैं, तो ये डिस्टेंस हमने टू ले लिया। तो ये जो हमारा डिस्टेंस है यहाँ पे ये टू है और वर्टिकली हम यहाँ से ऊपर वन ले लेते हैं यहाँ पे सपोज, यानी ये जो डिस्टेंस है वर्टिकली ये अगर वन है तो अगर हम यहाँ से इसको कनेक्ट करें स्ट्रेट लाइन से तो हमारे पास एक राइट ट्रायंगल बनती है। ओके, तो ये एक राइट ट्रायंगल बनती है। This distance is two and this is one. तो ये फिर पिथागोरस थ्योरम से डेफिनेटली क्या बनता है, ये लेंथ हमारे पास क्या बनती है, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। तो यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ फाइव को लिखने के लिए हम क्या करेंगे, हम कंपास लेंगे। सपोज इस पॉइंट को अगर हम पी पॉइंट कह दें तो हम ओ पी रेडियस की कंपास लेंगे और यहाँ पे उस कंपास से हम एक आर्क ड्रा करेंगे और वो आर्क देखेंगे कि कहाँ जाके मिलती है रियल लाइन को। सपोज ये आर्क जा रही है वो कहाँ जाके मिल रही है, सपोज यहाँ जाके मिल रही है, तो इस पॉइंट पे हमारा जो ये नंबर बनेगा स्क्वायर रूट ऑफ फाइव।
तो इस तरह हम ट्रायंगल मेथड से जो है वो इरेशनल नंबर्स को रियल लाइन पे रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह हमारा ये क्वेश्चन फोर जो है, जिसमें हमने गिवन नंबर्स को रियल लाइंस पे रिप्रेजेंट किया, वो कंप्लीट हो जाता है। कि अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे which is question number five. So give a rational number between three by four and five by nine. तो दो नंबर्स गिवन नंबर्स के दरमियान हमने कोई सा भी नंबर जो है वो फाइंड करना है। ओके, तो याद रखें कि कभी भी आपके पास यानी रियल लाइन पे नंबर लाइन पे दो नंबर्स दिए हों, सपोज ये ए है और ये बी है, तो इनके दरमियान वैसे तो हम कोई भी नंबर देख सकते हैं, लेकिन सबसे यहाँ पे हम जो सिंपल केस देखेंगे कि हम वो नंबर जो बिल्कुल इन दोनों नंबर्स के दरमियान में है, यानी बिल्कुल मिड वे में है, यहाँ पे है, यानी जो बिल्कुल दरमियान में है, तो ये नंबर हम कैसे फाइंड करते हैं? तो ये हम इन दोनों नंबर्स को ऐड करके अगर टू पे डिवाइड कर दें तो हमारे पास ये वाला नंबर आ जाता है जो कि बिल्कुल इनके मिडल में। तो क्योंकि यहाँ पे हमने गिवन नंबर्स के दरमियान कोई सा भी रेशनल नंबर फाइंड करना है तो हम सेम यही फार्मूला यूज़ करेंगे। तो हम इन दोनों नंबर्स के दरमियान जो बिल्कुल मिडल में नंबर है वो फाइंड कर लेते हैं। तो उसके लिए हम इन दोनों नंबर्स को पहले ऐड करेंगे और फिर टू पे डिवाइड कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे जो नंबर होगा, so a rational number between three by four and five by nine, so this will be equal to, पहले इनको हम ऐड करेंगे three by four plus five by nine, और जो आंसर आएगा उसको हम किस पे डिवाइड कर देंगे, टू पे। तो इस तरह ही हमारे पास ये नंबर आ जाएगा। तो अब यहाँ पे इस जो न्यूमरेटर में देखें दो फ्रैक्शंस ऐड हो रही हैं, तो यहाँ पे हम डिनोमिनेटर को सेम बना लेते हैं। फोर और नाइन का एलसीएम क्या होगा, सो एलसीएम जो है ऑफ फोर एंड नाइन, तो वो क्या होगा, थर्टी सिक्स होगा। तो थर्टी सिक्स बनाना है हमने। तो हम ये करते हैं कि यहाँ पे हम इस फ्रैक्शन को ऊपर नीचे नाइन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और इसको हम यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो डिनोमिनेटर सेम बन जाते हैं। तो ये बन जाएगा हमारे पास, तो ये बन जाएगा twenty seven by thirty six plus, और ये बन जाएगा ट्वेंटी बाई थर्टी सिक्स और फिर डिवाइड बाई टू। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करें, twenty seven by thirty six plus twenty by thirty six, तो ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट होके कितना आएगा, तो forty seven by thirty six divide by two. Okay, याद रखें कि जब फ्रैक्शन डिवाइड हो रही होती है किसी नंबर पे तो उसका ये जो डिनोमिनेटर है ये नीचे जाके मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये हो जाएगा forty seven divided by thirty six times two, तो ये हो जाएगा forty seven by seventy two. Okay, तो ये जो नंबर है रेशनल नंबर, तो ये वो नंबर है जो कि थ्री बाई फोर और फाइव बाई नाइन के दरमियान लाई कर रहा है, उनके बिल्कुल मिडल पे लाई कर रहा है। तो ये हमारा आंसर होगा। इस तरह हम कोई भी नंबर यहाँ हम लिख सकते हैं, लेकिन जो नंबर बिल्कुल इनके मिडल में आता है वो नंबर ईजीएस्ट केस होगा हमारे लिए। ओके, तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। अब हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। So this is question six of our exercise. Question number six, express the following recurring decimals as the rational number p over q, where p and q are integers and q is non-zero. तो यहाँ पे देखें ये हमें रिकरिंग या रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शंस दी गई हैं, तो ये रेशनल नंबर्स है बेसिकली। तो इनको हम p over q यानी इस फ्रैक्शन फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने यही करना है। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पार्ट से। जो फर्स्ट रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन है वो है ज़ीरो पॉइंट फाइव बार। ओके, तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे फाइव रिपीट होता जाएगा रिकरिंग डेसिमल, तो ये हो जाएगा zero point five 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 और इस तरह चलता जाएगा। ठीक है, तो नाउ सपोज कि इस नंबर को हम x सपोज कर लेते हैं। Okay, suppose this is equal to x, so here x is equal to zero point five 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 five, इसको हम x सपोज कर लेते हैं। ये हमारे पास एक इक्वेशन बन जाती है, इसको हम इक्वेशन वन कह देते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्यों कि हमारे पास एक डिजिट रिपीट हो रहा है, तो हम इस इक्वेशन को दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम इक्वेशन वन को दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। So multiply okay equation one by ten on both sides.
तो ये क्या बन जाएगा? तो यहाँ पे भी लेफ्ट साइड पे x को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे टेन एक्स, और इधर भी हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ten times zero point five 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 और इस तरह चलता जाएगा। तो ये बन जाएगा ten x is equal to ten से मल्टीप्लाई करने पे ये हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव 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 और ये इस तरह चलता जाएगा फिर। ओके, तो ये हमारे पास एक नई इक्वेशन आ गई, इसको हम इक्वेशन टू के लेते हैं। सो दिस our equation two. अब इसी तरह अगर हम इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को सब्ट्रैक्ट कर दें, okay, so subtract equation one from two, तो यहाँ पे हम सेकेंड इक्वेशन पहले लिख लेते हैं ten x is equal to five point five five five, इस तरह जा रहा है, और इसमें से हम नीचे माइनस करते हैं और नीचे लिखते हैं फर्स्ट इक्वेशन कि x is equal to zero point five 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 और इस तरह चलता जा रहा है। तो सब्ट्रैक्ट करने पे तो टेन एक्स माइनस एक्स तो ये हो जाएगा नाइन एक्स और इधर आ जाएगा, यहाँ नाइन एक्स आ जाएगा और इस साइड पे हमारे पास आ जाएगा जस्ट फाइव। तो हमारे पास आ गया nine x is equal to five. तो यहाँ से एक्स के लिए अगर हम सॉल्व करें तो नाइन को हम इस साइड पे ले आएंगे तो ये हो जाएगा फाइव बाय नाइन। तो x is equal to five by nine. So this means that जो हमारा नंबर आ रहा था ज़ीरो पॉइंट फाइव बार वो किसके इक्वल होगा, वो फाइव बाय नाइन के इक्वल होगा। तो ये इसकी पी ओवर क्यू फॉर्म आ जाएगी। तो ये हमारे पास ये फर्स्ट नंबर जो था हमने इसको पी ओवर क्यू फॉर्म में लिख दिया। फिर हम लिखेंगे नेक्स्ट जो नंबर है ज़ीरो पॉइंट वन थ्री बार, इसको हम पी ओवर क्यू फॉर्म में लिखेंगे। ओके, जो नेक्स्ट हमारे पास रिकरिंग डेसिमल है वो है ज़ीरो पॉइंट वन थ्री बार। तो यहाँ पे अब टू डिजिट्स रिपीट होंगे, zero point one three one three one three and so on. Okay, तो यहाँ पे भी हम सपोज करेंगे, suppose x is equal to zero point one three one three one three and so on. तो ये हमारी एक इक्वेशन बन गई, इसको हम इक्वेशन वन कह लेते हैं। अब यहाँ पे देखें पॉइंट के बाद टू डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं, तो अब हम इक्वेशन वन को दोनों तरफ हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। यानी जब पिछले क्वेश्चन में वन डिजिट रिपीट हो रहा था तो हमने टेन से मल्टीप्लाई किया, टू डिजिट्स रिपीट हो रहे हो तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, इस तरह थ्री डिजिट्स रिपीट हो रहे हो तो थाउजेंड से करेंगे एंड सो ऑन। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन वन को by hundred. So multiply equation one by hundred, तो ये हो जाएगा hundred x is equal to, तो यहाँ पे hundred multiplied by zero point one three one three one three and so on. So hundred x is equal to, तो ये हो जाएगा thirteen point one three one three and so on. अब ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन बन गई। ओके, तो ये सेकंड इक्वेशन आ गई। तो अगेन अब हम सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। So subtract one from two, तो यहाँ पे अपने सेकंड इक्वेशन पहले लिखते हैं hundred x is equal to thirteen point one three one three and so on, और फिर यहाँ पे हम लिखते हैं first equation x is equal to zero point one three one three and so on, और सब्ट्रैक्ट करने पे हंड्रेड एक्स माइनस एक्स हो जाएगा नाइन्टी नाइन एक्स और इधर आ जाएगा थर्टीन। ओके, तो इस तरह हमारे पास जो आ गया ninety nine x is equal to thirteen. तो एक्स के लिए फाइंड करेंगे तो हम ये हो जाएगा थर्टीन बाय नाइन्टी नाइन, तो ये आ जाएगी P over Q form. Okay, so zero point one three bar जो है वो किसकी इक्वल हो जाएगा थर्टीन पॉइंट नाइन नाइन, तो ये इसकी डेसिमल फॉर्म आ जाएगी। इसी तरह फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो थर्ड पार्ट है, लास्ट पार्ट, उसमें जो हमें रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन दी गई है ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन बार, तो इसको हमने पी ओवर क्यू फॉर्म में लिखना है।
तो यहाँ पे 0.67 बार का मतलब है कि यहाँ पे टू डिजिट सिक्स और सेवन रिपीट हो रहे हैं, zero point six seven six seven six seven and so on. और यहाँ पे भी हम सपोज कर लेते हैं इसको x के इक्वल, तो suppose here x is equal to zero point six seven six seven six seven and so on. तो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आ गई। So this is our first equation. अब यहाँ पे भी क्योंकि टू डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं तो हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। Okay, so we multiply equation one by hundred, तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगा hundred x is equal to hundred multiplied by zero point six seven six seven six seven and so on. तो hundred x is equal to हो जाएगा sixty seven point six seven six seven and so on. तो ये सेकेंड इक्वेशन आ गई। अब हम सेकेंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। So subtract equation one from equation two. तो यहाँ पे हम इक्वेशन टू पहले लिख देते हैं, hundred x is equal to sixty seven point six seven six seven and so on, और फिर फर्स्ट इक्वेशन लिख देते हैं x is equal to zero point six seven six seven and so on. तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हंड्रेड एक्स माइनस एक्स हो जाएगा नाइन्टी नाइन एक्स, और इधर हो जाएगा sixty seven point six seven minus zero point six seven six seven, तो ये सिक्सटी सेवन हो जाएगा। तो x की जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी सिक्सटी सेवन बाई नाइन्टी नाइन। तो इस तरह ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन बार की जो पी ओवर क्यू फॉर्म होगी वो होगी sixty seven by ninety nine. So this is our answer. Okay, इस तरह हम exercise 2.1 के solution को कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में हम exercise 2.2 को सॉल्व करेंगे।